मोदी सरकार देने जा रही है एक और बड़ा फैसला, इन सरकारी कंपनियों को होगा फायदा। मोदी सरकार आने के बाद ताबड़तोड़ फैसले ले रही है। केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A को खत्म कर दिया। वहीं अब सरकार बीमा सेक्टर में भी बड़ा फैसला लेने जा रही है। सरकार 3 इंश्योरेंस कंपनियों को एक करने की तैयारी में है। 3 जनरल इंश्योरेंस कंपनियों के बीच मर्जर के प्रस्ताव को जल्द मंजूरी मिल सकती है। इसके लिए ड्राफ्ट नोट तैयार किया जा चुके हैं। बीमा कंपनियों का विलय सीएनबीसी आवाज की रिपोर्ट के मुताबिक जल्द ही 3 जनरल इंश्योरेंस कंपनियों को एक करने का प्रस्ताव मंजूर कर सकती है। सरकार के पास यूनाइटेड इंडिया, नेशनल इंश्योरेंस और ओरिएंटल इंश्योरेंस के मर्जर का प्रस्ताव आया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इन तीनों कंपनियों के बीच मर्जर के प्रस्ताव को मंजूर कर दिया गया है। वित्त मंत्रालय ने इसके लिए कैबिनेट ड्राफ्ट नोट तैयार कर लिया गया है और जल्द ही इसे कैबिनेट के सामने पेश किया जाएगा। कैबिनेट की मंजूरी मिलते ही इन 3 बीमा कंपनियों का मर्जर। कैबिनेट की मंजूरी मिलते ही इन 3 बीमा कंपनियों को मर्ज कर दिया जाएगा। तीनों कंपनियां मिलकर एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी बनेगी। अगर ये कंपनी बनती है तो ये देश की सबसे बड़ी कंपनी होगी। हालांकि फिलहाल कंपनियों के बीच पूंजी को लेकर खींचतान चल रही है। तीनों ही कंपनियों की वित्तीय हालत काफी कमजोर है। वहीं कुछ शर्तें भी पूरी नहीं हो पा रही है। इन कंपनियों का मार्केट शेयर 25% है। वहीं सॉल्वेंसी रेशियो 1% से भी नीचे है, जो कि नियमानुसार 1.5% होना चाहिए। इस विलय को लेकर इंश्योरेंस रेगुलेटर IRDA पहले ही अपनी समस्याएं और चिंताएं सरकार के सामने रख चुका है। अब देखना है कि कैबिनेट से इन्हें मंजूरी मिलती है कि नहीं। आईआरडीए ने जताई चिंता। आईआरडीए ने नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड की खराब हालत को देखते हुए वित्त मंत्री को चिट्ठी भी लिखी और बीमा कंपनी की वित्तीय स्थिति पर चिंता जताते हुए वित्त मंत्री को इससे अवगत कराया। Insurance regulatory and development authority of India ने यह मुद्दा सरकार के सामने बार बार उठाया है, क्योंकि कंपनी का सॉल्वेंसी रेशियो 1% से नीचे चला गया है।